संसत भवन में 18 वी लोकसभा की कारवाई शुरू हो चुकिये लोकसभा अध्यक्ष की भाषा कैसी होने चाहिए लोकसभा अध्यक्ष पर यकीन कैसा होना चाहिए लोकसभा अध्यक्ष को नसीहते देनी पड़ जाएं सदन के शुरुवाते दिनों में लोकसभा अध्यक्ष ने शुरूती दिनों में ये संकेत दे दिये हैं कि वो भी कोई बदलने वाले नहीं हैं विपक्ष के निताओं ने किया किस तरह का इशारा जो सदन के लिए एक नजीर बनता जा रहा है क्यों किया इशारा अखिलेश यादों ने कि किसका उल्टा न हो जाएं निश्कासन जैसी कारवाई पर क्या बोले अखिलेश यादों आपका अंकुष बिपक्ष पे तो रहता ही है लेकिन आपका अंकुष सत्ता पक्ष पे भी रहे है मुझे लगा कि हमारे स्पीकर की कुर्सी बहुत उची होब क्योंकि मैं जिस सदन को छोड़ के आया हूँ अद्धेशी उसकी कुर्सी बहुत उची है मैं अद्धेशी किसको कहूँ कि ये कुर्सी और उची हो जाए आप लोगतांतिक न्याय के मुख न्यायदीस की तरह बैठे है हम सब की आप से अपिक्षा है कि किसी भी जन प्रदिनिदी की आवाज दवाई न जाए और नहीं निसकासन जैसी कारवाई दुबारा सदन की गरिमा को ठेस होचाएं क्यों कहा रहूल गांधी ने कि सरकार से जादा हम भारत की आवाज बन कर आए हैं इसले आपको हमें सुनने का ज्यादा मौका देना पोरे This house represents the voice of India's people and you speaker sir are the final arbiter of that voice Of course the government has political power but the opposition also represents the voice of India's people कर दिए लास पॉप सिर्फॉन दोपसित अब्राद च्रू आप्रेश्स के इसलिए। तो एक रौस कर दुट लूञए फ्राथ यंप, लूट रहत व जाया। । । राहुल गांडी को सुनने के बाद और अखिलेश यदो को सुनने के बाद कि इतना तो तैं है कि आने वाला वक्त सदन के भीतर का सामाने नहीं रहने वाला क्यों कहा जम्मू कश्मीर के एक सांसद ने कि कैसे इसी सदन में जब एक सांसद को बहुत बुरा बोला गया तो आप क्या कर रहे थे इससे यह इवारत लिखी जाएगी कि आप किस के पक्ष में कड़े थे जनाब स्पीकर साब मैं आपको जम्मू कश्मीर कांफरेंस की तरफ से स्पीकर मुन्तखब होने पर मबारक बात पेश करता हूँ और आप से ये गुजारिश है कि आज के बाद आप ना बीजेपी है ना कॉंग्रेस है ना समाजवादी है आज के बाद सिर्फ आपकी एक ही पार्टी है आई नहिन दे कंस्टिटूशन आफ इंडिया अमीद है कि आज के बाद आप उसके कस्टोडियन होंगे आपको इस बात से याद रखा जाएगा कि क्या आपने टेजरीर बेंचिस को मजबूर किया अपोजिशन का सुनने के लिए या आपने अपोजिशन को खामोश किया आपको पी-20 के लिए याद नहीं किया जाएगा आपको याद किया जाएगा जब इसी आईवान में एक मुसल्मान MP को टेररिस्ट कहा गया क्योंकि वो मुसल्मान है आपने उस आवाज को उस नाजाइज आवाज को कैसे खामोश किया या आपने उन आवाजों को उठने दिया अगर एक MP जो चुना हुआ नुमाइंदा होता है अगर उसको इस हाउस में जमूरियत के बड़े इधारे में टेररिस्ट कहा जा सकता है तो उन मुसल्मानों को सड़कूप पे भी टेरिस्ट कहा जा सकता होगा इसी तरह से अगर सब ठीक रहा तो कि अगर पांच सालों तक सदन चलेगा तो कैसा चलेगा इसका इशारा शुरुवाती इन संकेतों से समझाया सकता है नवश्कार राष्टपती के अभिभाशन के साथ जो एक बात पूरे देश में चर्चा का विशय बनी हुई है उस पर आज हम बाचेत करने जा रहे हैं और वो चर्चा का विशय ये है कि कैसे संसत के शुरुवाती दिनों में ही लोगसभा अध्यक्ष का विवहार उनकी भाशा उनका तेवर उनका अपना रवया कहां खड़ा है और विपक्ष के निताओं ने किस बात का संकेत किया जब लोगसभा अध्यक्ष के चुनाओं के बाद उनके धन्यवात के लिए लोगों को बोलने का मौका मिल रहा था लोगतंत्र में समविधान लागू जहां है जिन्देशों में वहाँ वाद विवाद समवाद की प्रक्रिया बहुत स्वस्त मानी जाती है प्रश्रिम के एक बड़े विद्वान ने कहा मैं आप से आपके विचारों से घोर असहमती दर्ज करता हुआ भी हो सकता हूँ बावजूद उसके मैं आपके बोलने के अधिकार के लिए लड़ूँगा और आपके बोलने के अधिकार को आजादी को हिफाज़त करूँगा लोगतंत्र का बुनियादी तकाजा है असहमत आवाजों को भी जगे देना और संसद जहां पर अलग अलग प्रकार की कई तरह की असहमत आवाजें पहुँचती हैं और वही लोगतंत्र होता है देश के संसद में किसी एक पार्टी, किसी एक विचारधारा या किसी एक रंग, एक भाशा, एक संस्कृती के लोग नहीं होते पूरे देश से अलग अलग तरह के लोग वहाँ पहुचते हैं जिसका बहुमत होता है या जो एक होकर के बहुमत साबित कर लेता है वो सरकार में बैठा होता है और जो बहुमत के आंकडे से कम रह जाता है वो विपक्ष में बैठा होता है लेकिन सदन के भीतर जब लोकसभा का अध्यक्ष चुना जाता है जिसके लिए ये शर्थ होती है कि वो जब अध्यक्ष बन जाएगा तो पूरे सदन का कश्टोडियन होगा अध्यक्ष का पत इतना सम्मानित इतना गरिमा में और इतना वरिष्ट होता है कि इस बात से तय होता है कि सदन के भीतर जो चलेगा वो देश हित्म है कितना है कैसा है इसको सुनिश्चत कर सके इसलिए वो किसी एक दल का पक्षधर नहीं होगा, वो किसी एक विचार का पक्षधर नहीं होगा, वो किसी सत्ताधारी दल का पक्षधर भी नहीं होगा ये एक सैध्धान्तिक पक्ष है लेकिन ब्यवहारिक पक्ष ये होता है कि ऐसे पद पर जो लोग बिठाए जाते हैं उनकी अपनी एक राजनितिक प्रिष्ट भूमी होती है उनका अपना एक राजनितिक इतिहास होता है वो किसी दल से मिले हुए होते हैं उनको कोई करते हैं और होता भी होगा लेकिन भीतर भीतर कुछ संदे ऐसे रह जाते हैं जिसका इशारा विपक्ष के लोगों ने पहले ही दिन के विभाशन में कर डाला और जिस बात का संदेह विपक्ष के लोग व्यक्त कर रहे थे लोग सभा अध्यक्ष ने पहले ही दिन ऐसा लग रहा था कि अपना धैर खो करके उन्ही संदेहों को पुष्ट कर दिया विस्तार से इस बात को हम समझने की कोशिश करेंगे क्या लोक सभा अध्यक्ष जैसे पद पर कुर्सी पर बैट करके किसी व्यक्ती को किसी सम्मानिच व्यक्ती को ऐसे तेवर में किसी भी सांसत से बोलना उचित है इस भाषा शैली में इस बौडी लेंगविज में देह भाषा जिसे हिंदी में कहते है मैं आपको एक शब्द बोलता हूँ चुकि मैं भाशा विज्ञान का विद्यार्थी हूँ एक शब्द है अच्छा इसे उचारण करने की देह भाशा और शैली से इसके अर्थ बदल जाएंगे अच्छा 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 एक शब्द है और ऐसे अंगिनत शब्द होते हैं भाशा अपने देह भाशा से भी अर्थ ग्रहण करती है और अर्थ संप्रिशित करती है सामने वाले तक अर्थ पहुँचाती है इसलिए मित्रों से बात करने की शैली अलग होती है पिता से बात करने की शैली अलग होती है बड़ों से अलग होती है छोटों से अलग होती है आप एक शैली में देभाशा में बात नहीं कर रहे होते तो जो देश का सबसे बड़ा सदन है उसमें सबसे बड़ी कुर्सी पर वेठी विक्ती के लिए क्या यह अपेक्षा विपक्षगर करे क्या पर आप जो करेंगे वो तो एक बात है और उस अपेक्षा में एक सदभा होता और उसके बावजूद लोगसभाद्यक्ष की देह भाषा ऐसी हो गई बैठ जाओ, बैठ जाओ, ने आप बैठ ये बैठ ये आप मेरी बात सुनो और सबसे महत्पूर जब स्पीकर खड़ा हो जाए तो कोई भी सदस्य खड़ा नहीं होगा बोलेगा नहीं, उसे बैठ जाना होगा प्रामेरी स्कूल में माश्टर कैसे पढ़ाते थे हिंदी की ये कविता है गुनखाए शहतीरों पर की बारक खड़ी विधाता बाचे फटी भीत है छट चूती है आले पर बिस्तुया नाचे और मिनट मिनट पर बरसा कर बेबस बच्चों पर पाँच तमाचे इसी तरह से दुखरन माश्टर गढ़ता है आदम के साचे प्राइमरी स्कूल के माश्टरों के लिए कहा जाता है कि वो जब क्लास को कंट्रोल नहीं कर पाते तो एक बुला के किसी को आए दिया और इसके बद पूरी क्लास लेकिन सदन क्लासरूम नहीं होता, इसके किताब बनी हुई है, इसका तरीका बना हुआ है और इसके परंपरा बनी हुई है तो जो सैधान्तिक और लिखी गई शब्दों में नियमों की परंपरा है, उसी में एक शर्त यह भी तो परंपरा की होगी कि आप डाटते वक्त यह ना ऐसास होने दें कि आप सत्ता पक्ष के किसी सांसत को डाट रहें या अपनी पार्टी के किसी अकेले एक सांसत को डाट रहें क्योंकि सदन में पहुँचा हुआ हर एक सांसत बराबर की अहमित रखता है, बराबर का सम्मान रखता है चाहे वो पपुयादव हो, चाहे वो चंशेकर आजाद हो, चाहे वो कश्मीर के एक सांसद हो, और चाहे सत्ताधारी दल के सांसद हो, ये भेद तो नहीं होगा और लेकिन ये जो body language, बात उन्हें न सही कही, कि जब सदन में लोग सबात धिक्ष खड़े हो जाए, तो कोई ख से कही जाती है, इसका सलिकाहो तो हर बात सुनी जाती है, इसलिए सदन में इस बात के संकीतों को अब पढ़ा जाएगा, दस साल तो इस तरह का तेवर चल गया क्योंकि विपक्ष उतना ताकतवर नहीं था, जिसका इशारा अखिलेश यादोर्त राहुल गांदी दोनों न यह कहा कि सत्ताधारी दल को बहुमत दिया है जनता ने, लेकिन विपक्ष को भी बोलने और अपने मुद्दों को रखने की आवाज दे है, और इस बार तो ऐसा लगता है कि हम इंडिया की आवाज जादा मुखर हैं, इसलिए आपको हमें भी सुनना पड़ेगा, सुनिए लाहूल गादी की पूरी बात चेत को. And this time, the opposition represents significantly more voice of the Indian people than it did last time. Speaker Sir, the opposition would like to assist you in doing your work. We would like the house to function often and well. Speaker Sir, it is very important that cooperation happens on the basis of trust. It is very important that the voice of the opposition is allowed to be represented in this house. This is very important. रहे थे कि राहुल कौन राहुल और अब वही राहुल उनको साथ में खड़े होकर वहां सामने सवाल पूछेंगे और लोग सबाद्यक्ष के कुरसी पर हाथ मिला रहे हो एक तस्वीर पहली बार लोगों ने देखी कि पिछले 10-11 साल पे पहली बार नरेंद्र मोदी के आगे खड़े होकर किसे शक्ष की फोटो आई और वाइरल होई ये वक्त का बदलाव है और इस बार उन्हें नेता प्रतिपक्ष के जम्मेदारी मिले हैं इसलिए राहुल गांधी की बाहशा में वह एक संकेत आप मिश्वास दोनों था कि अब सदन के भीतर का माहौल बदल चु देगा जैसा पिछले 10 साल चला है इसके बाद नंबर था जैसने पूरी तरह से एक तरह से महफिल लूटी वो दूसरे विपक्ष के ताकतवर निता अखिलेशिया दोने जब उन्होंने खड़े होकर बधाई तो दी लेकिन अपने तंज करने अपने हूमर अपने विट से फिर से एक बार पूरे देश का ध्यान आकर्शित किया ये कहते हुए कि आपके इशारे पर सदन चले इसका उल्टा नहों ये जो अखिलेश यादों का अपना एक्तेवर था उन्होंने कहा कि निश्कासन जैसी प्रक्रिया दुबारा नहों और बातों बातों में कैसा होता है ये पिछले दस साल में देश ने देखा और विपक्ष के निताओं के भाषर में फिर से देश ने एक संदेज सुना और फिर देभाषा बदल गई जब उम्बिल्ला जी की तो वो लोगों ने देखा वे तो इस तरह से एक नई प्रक्रिया संसत के भीतर दिखा आई और सुनाई दे रही है चंद शेकर आजाद जब बोलने के लिए खड़े हुए तो उन्होंने कहा कि मैं अपने लोगों की आजाद आवाज हूं इसलिए भले ही मैं अपने इस पार्टी का अकेला सांसा दूं लेकिन मैं उम्मीद करूंगा कि आप मुझे भी अपने ल सब्सक्राइब करता हूँ कि आप लोकतंतर के रक्षक हैं पर करती हैं आपको लोगतंतर की रक्षा करने की जो है ताकत परदान करें साथ सार मैं पूरे सदन को आरक्षण के जनक साउजे महराज की आज जैनती उसके लिए भी बदाई देता हूं सर और मैं आप से आगरे करता हूं सर हमारे लोग बहुत बुरी हालाद में हैं सर वहां और अगर हमें मौका नहीं मिलेगा सर हम अपनी बात नहीं रखते हैं सर आप इस हाउस के रिपोजिटरी है कस्टोडियन है मगर हकीकत यह है कि अक्सरेती जमात के पास नंबर है मगर उनके पास अक्सरियत की ताखत नहीं है यहां अपोजिशन के पास अक्सरियत की आवाज भी है पपुयादों को बोलने के लिए मुल्यों का राज नहीं होगा जो अकले में अधान स你好 दे वो तो बारबर कहेगा नहीं भाई क्योंकि उसका लिस्ट में नंबर में बहुत कम होगा समय कम मिलेगा पता नहीं हर बार का मुलेगा बी या नहीं लेग इन तमाम संदेह और वहास्तविक परिस्तियों के बीच कोई कोशिश करेगा कि वो बार बार बोल सके और जब वो बोलने की कोशिश करेंगे तो थोड़ा दो चार बार उन्हें खड़ा होना पड़ेगा इसलिए उन्हें बठाने का तरीका ये कैसे लगा ने बढ़े बढ़े ये जो तरीका तो और ये तरीका तब और बढ़ गया जब हर सिमरत कौर भी बोलने लगी सोगतों था बोलने लगे बंगाल के त्रडमूल कॉंग्रेस के बड़े नेता और उन्होंने भी ये संदेह दिया उन्होंने तो इशारे में यहां तक कह दिया कि अब तक के अपने संसत के इतिहास में पिछले दस साल छोड़िये पिछले पांच साल में जो हुआ सदन के बीतर वो अनुभव मेरा नहीं है इवे प्रक्ष के निताओं ने सदन में बोला जम्मु कश्मीर से चुने हुए जनता के प्रतिनिधे ने जब सवाल पूछ दिया कि न तो आप कॉंग्रेस के न भाजपा के न सपा के होंगे आप सब के होंगे आप भारत के समविधान के होंगे और समविधान के होने के नाते आप जितने बाकी सब के होंगे उतने ही हमारे भी होंगे इस बात से यह देश का इतिहास नहीं लिखा जाएगा कि आपने कितने महान कानूनों को पास करवाया जैसा सत्तापक्ष कहलवाना और बताना देश को चाहती है देश की आने वाली पिडियां एक सवाल पूछेंगे कि जब सदन में चुने हुए प्रतिनिधी को गालियां दी गई अपमान किया गया तब आपने इस तरह की चीजों को कितना रोका और यह कितना शांदार सवाल था और इसके बाद फिर से उम बिरला जी का वेवहाद देखे भले ही उन्होंने बाद में एक दो तत्थ ऐसे बोले जो हो सकता है तर्थ हैत्म गुरूप से सही नहीं होगा जो सदन की कारवाई में आप गलत त्थ नहीं बोल सकते हैं ने उसका नाम नहीं ले सकते, बहुत तरह के नियम हो शक्ति होती है, संसदी ये भाषा का इस्तेमाल होगा, लेकिन सदन के एक लोकसभाद ध्यक्ष से, ये सवाल तो आने वाली पुडियां बार-बार पूछेंगी, कि नया संसद भवन बना था, और नए संसद भवन के दिन जब उदगाटनों के शुरुवाती दिन थे, उनहीं में एक चुने हुए संसद ने, दूसरे चुने हुए संसद को सदन के भीतर, उसके धार्मिक पहचान के नाम पर गालियां दी, तो अगर उसने ये पूछ दिया, कि जब सदन के भीतर हमारे लोगों को, केवल हमारी पह पहचान के नाम पर इतना अन्याय तैचार हो रहा है, तो हमारे गाउं में क्या होगा, कजबों में क्या होगा, दूर इलाकों में क्या होगा, और इसलिए है, जब चंदर शेकर आजाद बोल रहे हों, अवधेश पासी बोल रहे हों, जब पपूयादो बोल रहे हों, जब प्राहुल गाधी बोल रहे हों अखिलेश यादों बोल रहे हों या जब असवत दिनों ऐसी बोल रहे हों तो सदन के भीतर तो वो अपनी पहचानों अपने सवालों और अपने विचार धरा को भी साथ में लेके खड़े न तो जिस तेवर से उनको रिपलाई मिले और जिस त शुरुआती दिनों में एक बात तो तैं हो गई है विपक्ष को जनता ने ताकत दे दी है आत्मिश्वास दे दिया है और विपक्ष को कि संविधान को हाथ में लिए खड़ा है तो नैतिक और राजनतिक रूप से वो एज पर है वो बढ़त लिए हुए है और ताकत जनता ने बढ़ा दी तो वहां संख्या बल की बढ़त भी लिये हुए और स्पीकर वही पुराने सत्ता वही पुरानी प्रधान मंत्री वही पुराने इसलिए उनका रवया उनका मिजाज उन लोगों का रवया और मिजाज भी तो वही पुराना होगा जो पहले दिन स्पीकर की बोडी लेंग्विज में तिक गया और अगर ये इसी दिशा में रहा और अगर लोग सबाद धक्ष का रवया ऐसा रहा जिसका संदेव विपक्ष के लोगों ने पहले ही दिन बताया और अगर ये इसी दिशा में आगे बढ़ा नूरा कुष्टी भरी सहमती असहमती भरी सवालों से लैस ताकतवर दृष्ट देखने को मिल सकते हैं जनता ने जिने ताकत दी है वो जनता की ताकत और आत्मिश्वास से आगे बढ़ेंगे और जनता ने जिने सत्ता पर पहुँचाया है वो भी अपने पुराने मिजाज की तरा आगे बढ़ेंगे और लोग सबात देक्षने शुराती दिनों में ये संकेत दे दिये हैं कि वो भी कोई बदलने वाले नहीं हैं तो अब देखना दिर्चस्प होगा कि अब परिस्तिया जब बदल गई तो क्या होता है आपका क्या मानना है नीचे कॉंट बॉक्स में जरू बताइएगा संसत के भीतर क्या होगा सदन के भीतर क्या होगा और समाज के भीतर क्या हो रहा होगा इन सारी चीज़ों को हम आप से यूही रूबरू कराते रहेंगे देखते रहें तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद